हेलो बच्चों, तो कैसे हैं? ट्वेल्थ का पढ़ाई चल रही है कि नहीं? तो जैसा कि आप लोगों को बताए थे, जो आप लोगों को जिसमें प्रॉब्लम हो आप कमेंट करेंगे, हम यथासंभव प्रयास करेंगे जो आपके कमेंट को, आपके कमी को पूरा किया जाए। क्योंकि आप लोगों को खुशी की बात है जो सब लोग वीडियो अच्छी तरह से कंटिन्यूअस देख रहे हैं, और इसी तरह से जो है यदि आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो एक वीके यादव करके हैं जो बताए जो सर ऑर्गेनिक का भी जो है सो थोड़ा सा समझना है। तो चलिए देखिए, ऑर्गेनिक में सबसे पहले बात आप ये याद रखिए, जो ऑर्गेनिक एक उसी तरह का टॉपिक है जिस तरह से हम लोगों को किसी घर में पर्सनल व्यक्ति के चॉइस याद रखते हैं, जो इसको ये खान पान पसंद है याद रखते हैं ना, उसी तरह से आप लोगों को ऑर्गेनिक है। तो घबराना नहीं है, मेरे साथ साथ ऑर्गेनिक का जो है तैयारी करना है। पहले हम कॉन्सेप्ट बताएंगे, इसके बाद आपको ट्वेल्थ में कैसे लिखा जाएगा ये बात बताएंगे। ध्यान दीजिए, यानी पहले आपको कॉन्सेप्ट जो कि ट्वेल्थ में भी ज़रूरत है, कंपटीशन में भी, और फिर उसके बाद जो लैंग्वेज देंगे वे लैंग्वेज आप लोग ट्वेल्थ के लिए लिखेंगे। तो सबसे पहले हम आज बात करने जा रहे हैं Wurtz reaction. Wurtz reaction, यदि अल्काइल हेलाइड लें और सोडियम dry ether ले लें, हीट कर दें, तो R plus N A X, यानी जितने यहां आर का मतलब अल्काइल, जितने कार्बन का आप लीजिएगा उससे दुगुना कार्बन का मिलेगा अल्केन। इसका मतलब ये हमको डबल लेना पड़ेगा। तो जैसे ही हम लोगों से Wurtz reaction कहा जाए तो ट्वेल्थ के लिए पहले ट्वेल्थ का बात कर लेते हैं, क्योंकि ट्वेल्थ के लिए बच्चों को बहुत ज़रूरी है, उसके बाद ना कंपटीशन। पहले ट्वेल्थ में मार्क अच्छा रहेगा तब तो कंपटीशन। तो चलिए पहले हम ट्वेल्थ में कैसे लिखेंगे ये बात कर लेते हैं।
तो चलिए, जैसे ही हम लोगों से ट्वेल्थ में कहा जाए Wurtz reaction, तो बस इतना ही लिखना है बच्चों। ध्यान दीजिए कैसे लिखेंगे, ये कोई ज़रूरी नहीं है दिखाना। ये जो आप देख रहे हैं इसका नाम है methyl chloride. Methyl chloride पे sodium हीट और ईथर, तो ये क्या बन जाएगा, ethane. तो सबसे पहले आप ये सोच लीजिए, जो methyl chloride पे sodium और हीट dry ether use करेंगे तो अल्केन बनेगा। यदि कॉन्फिडेंस रहेगा तो सबसे पहले आप ये लिखिएगा, और यदि मन में हिचकिचाहट रहे, ध्यान दीजिए, यदि मन में हिचकिचाहट रहे जो क्या होगा क्या नहीं होगा, तब पहले आप नहीं, तब पहले ये लिखिएगा, when alkyl halide react with sodium in the presence of dry ether heat, dry ether heat, then alkane is obtained, is called, this is called Wurtz reaction. यानी मेन बात क्या होना चाहिए, जैसे ही हम लोगों को Wurtz reaction कहा जाए तो लैंग्वेज किसी तरह से हो, यानी अल्काइल हेलाइड sodium का चर्चा हो और dry ether का चर्चा हो, ध्यान दे रहे हैं, ये तीन पॉइंट आप किसी न किसी तरह से हिंदी और इंग्लिश दोनों मिला करके भी लिख देते हैं तो मार्क देना ही है, मार्क जो है देना ही है। तो when alkyl halide react with sodium in the presence of dry ether heat, then alkane is obtained, this reaction is called Wurtz reaction. बस ट्वेल्थ तक बच्चों यहीं तक कहानी है। अब जो हम आपको डिटेल से कुछ समझाने जा रहे हैं, जो क्या होता है इसके बारे में समझाने जा रहे हैं, मतलब मैकेनिज्म कहिए। मैकेनिज्म का मतलब होता है हाइपोथेटिकल पाथ। जो क्या है हाइपोथेटिकल पाथ, तो देखिए, यदि हम क्या करें, अल्काइल हेलाइड को हीट करेंगे, समझ रहे हैं, कई तरह से मैकेनिज्म है। तो जैसे ही हीट करेंगे तो ये नहीं, पहले sodium वाला दिखाते हैं। यदि आप sodium को हीट करते हैं तो इसका आयोनाइजेशन पोटेंशियल लो है। अब जो ट्वेल्थ का देख रहे हैं वे सिर्फ सुनिए, सुनने का मन है, क्योंकि सुनने तो बेकार होगा नहीं, लेकिन जो कंपटीशन का है वे अच्छी तरह से। Sodium का आईपी का वैल्यू कम है तो ये Na plus और इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ, ठीक। जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा, यहाँ पे ये जो आर एक्स है, ये आर एक्स में हीट के कारण यहाँ भी समझिए बॉन्ड टूटता है, तो ये बदलेगा आर प्लस और एक्स माइनस में। अगेन ये जो आर प्लस बना बच्चों, ये इसके साथ इलेक्ट्रॉन कंबाइन कर जाएगा और बन जाएगा क्या, आर माइनस. और आर माइनस मतलब ये इंटरमीडिएट बन गया। यदि कार्बन है तो इसको हम कार्ब एनाइन कहेंगे, यानी इतना स्टेप पहले समझ गए, याद रखना पड़ेगा। मतलब Wurtz reaction में क्या होता है, दुनिया में ऐसा माना गया है, ये मत सोचिए जो सर जी हमको पता नहीं चल रहा है। यानी क्या sodium को हीट करते हैं, हीट कहाँ तो लिखा हुआ है, तो Na plus और इलेक्ट्रॉन मिला। अब यहाँ से ये जो आर एक्स है, ये एक्स का इलेक्ट्रोनिगेटिविटी क्या, आर मतलब यहाँ कोई ना कोई कार्बन होगा, तो कार्बन और एक्स, एक्स का मतलब क्या, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो इस तरह से ये जो है, जब जैसे ही बॉन्ड टूटेगा तो कैटाइन बन जाएगा और माइनस, क्योंकि जिसका इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज़्यादा होता है वे हमेशा माइनस में टूटता है। अब जो यहाँ पे जो प्लस बना, ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन है ये इसके साथ कंबाइन कर जाएगा, और जैसे ही कंबाइन कर जाएगा तो पहले ये न्यूट्रल बनेगा, पहले थोड़ा सा, पहले ये न्यूट्रल बनेगा और फिर एक इलेक्ट्रॉन और कंबाइन करेगा तो क्या बन जाएगा बच्चों, आर माइनस. क्या समझे, क्योंकि पहले तो प्लस था, प्लस के कारण जो है न्यूट्रल बनेगा, न्यूट्रल जिसको हम फ्री रेडिकल कहते हैं। अब यहाँ पे इसका नाम फ्री रेडिकल हो गया, फ्री रेडिकल। और अब क्या हो जाएगा ये बच्चों, तो एक इलेक्ट्रॉन और यदि हम कंबाइन कराते हैं तब इसका नाम हो गया कार्ब एनाइन। अब देखते रहिए क्या होता है। तो दूसरा जो अल्काइल हेलाइड का जो मॉलिक्यूल है, इस अल्काइल हेलाइड मॉलिक्यूल पे अटैक कर देता है, और जैसे ही अटैक कर देगा तो अब देखिए ये आर बन गया, एक्स यहाँ पे रिलीज हो गया, यानी ये किस टाइप का रिएक्शन हो गया बच्चों, एस एन टू टाइप का रिएक्शन हो गया, क्योंकि एस एन टू में न्यूक्लियोफाइल बैक साइड से क्या कर देता है, अटैक कर देता है। तो इस तरह से इसका मैकेनिज्म समझाया गया है Wurtz reaction का। अब इसमें खास बात और एक समझिए, ये नहीं जो कंपटीशन में भी बहुत हम लोग क्या करेंगे इसको याद रखेंगे, ऐसी बात नहीं है कंपटीशन में। देखिए इस तरह से पढ़ाई कीजिए ताकि कंपटीशन में आपका सिलेक्शन हो, ये सोचना है जो कम में हमको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो। तो सबसे पहले आप सीखिए, जो जैसे ही हमको C H three C H two C L और इस पे sodium heat dry ether. Dry ether इसलिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो मॉइस्चर हो वो मॉइस्चर ना बन पाए, नहीं तो मॉइस्चर बन जाएगा sodium के प्रेजेंस में तो वहाँ रिएक्शन स्टार्ट हो जाता है। इसीलिए एकदम sodium जो होना चाहिए पूरा ड्राई। और हम लोग ये मान के चलते हैं कहीं हो सकता है जो sodium में कुछ मॉइस्चर हो, तो इसीलिए ईथर का इस्तेमाल कर देते हैं। तो अब देखिए टेक्निक सीखिए, कितने कार्बन देख रहे हैं, दो कार्बन, तो जस्ट डबल कर दीजिए, जस्ट डबल, तो C H three C H two C H two C H three, तो इस तरह से ये जस्ट डबल, इसका मतलब ये दो मोल लिया गया होगा। अब sodium कितना मोल, तो sodium यदि कहा जाए तो एक मोल से फ्री रेडिकल बना, फिर एक मोल से कार्बेनाइन बना, यानी दो मोल sodium चाहिए। समझ रहे हैं ना बात को? तो जितने कार्बन का आप लीजिएगा उससे डबल कार्बन का अल्केन मिलेगा। यानी इस मेथड के द्वारा यदि हम अल्केन बनावें तो सिमेट्रिक अल्केन बनेगा, symmetric alkane is obtain. Symmetric समझते हैं, यानी कार्बन का नंबर हमेशा डबल जो होगा, दो तो चार, चार तो आठ, आठ मतलब एंड सो ऑन। अब खास बात और समझिए, मान लिया जाए हम methyl chloride लिए और दूसरा इथाइल क्लोराइड लिए, sodium हीट किए dry ether, एकदम रटा जाना चाहिए, sodium हीट किए dry ether, ये किस रिएक्शन के नाम से जाना जाता है, Wurtz reaction के नाम से जाना जाता है। तो अब देखिए इसमें क्या होगा, आपको तो सिखाए जो Wurtz reaction में जितना कार्बन होगा उसका डबल हो जाएगा। तो देखिए पहला कार्बन ये है, तो ये एक कार्बन है तो बन जाएगा सी टू एच सिक्स, ठीक। दूसरा कार्बन है तो बन जाएगा सी फोर एच टेन, ठीक। और तीसरा में देखिए, तीसरा में क्या हो सकता है, दोनों मिल जाएगा, दोनों मिल जाएगा, यानी कितना सी थ्री एच एट। तो कितने टाइप का प्रोडक्ट बन गया बच्चों, तीन टाइप का प्रोडक्ट बन गया। क्लियर है? यानी कितने टाइप का प्रोडक्ट बन गया, तीन टाइप का। कब? जब दो डिफरेंट अल्काइल हैलाइड लिया जाए, यानी दोनों का दोनों यदि डिफरेंट लिया जाए तो कितने टाइप का प्रोडक्ट, थ्री टाइप का प्रोडक्ट मिलेगा। क्लियर है? तो चलिए अगेन अभी आप लोगों को हम फिर कोल्बेज रिएक्शन की बात करेंगे। कोल्बेज रिएक्शन जो बात करेंगे तो ये आप क्या करते जाइए, रटते जाइए। और ये मेनली हम अभी जो सीरीज चल रहे हैं, बात कर रहे हैं, ये ट्वेल्थ को ध्यान में रख करके, तो इसीलिए ध्यान दीजिएगा। अभी हम लोग फिर जो है सो कौन सा कोल्बेज रिएक्शन का बात करेंगे।